Hello friends, Shanu here. दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी एक बहुत ही प्यारी रोमांटिक कहानी। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको एक ही वीडियो में कंप्लीट स्टोरी मिलती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। घर के आंगन में लगे घने सायादार दरख्त के नीचे बैठी लड़की हाथ में छोटी सी गुड़िया पकड़े उससे बातें कर रही थी। बोल ना मेरी गुड़िया, कब से मैं पूछ रही हूँ, तू क्या खाएगी, तेरे लिए क्या बनाऊं? अम्मी देखो ना, ये बातें ही नहीं करती मुझसे। गुड़िया के साथ बातें करते करते लड़की ने चेहरा उठाकर अपनी माँ की तरफ देखते हुए कहा। माँ बड़े लाड से बोली, मेरी प्यारी बेटी समरा, गुड़िया कभी बातें नहीं करती। माँ की बात सुनकर समरा ने कहा, मुझे भी तो पापा गुड़िया कहते हैं, मैं भी तो बातें करती हूँ, फिर ये क्यों नहीं बातें करती? माँ हंसते हुए बोली, अले हमारी क्यूट सी गुड़िया, वो बेजान है और बेजान चीजें बातें नहीं करती। समरा माँ की तरफ मुड़कर बोली, इसका मतलब हमारी दादी अम्मा भी बेजान है क्या? माँ ने माथे पर हाथ मारते हुए कहा, ओफो, क्या करूं मैं इस लड़की की बातों का। चुप कर, तेरे पापा ने सुन लिया ना तो दोनों की शामत आ जाएगी। माँ की बात सुनकर समरा अपनी जगह से उठी और लहक कर उछलती हुई दादी अम्मा के कमरे की तरफ चली गई। समरा के जाते ही उसकी माँ ने पास बैठी औरत से कहा, क्या करूं मैं इसका लक्ष्मी बहन, दिन ब दिन ये लड़की बदतमीज होती जा रही है। लक्ष्मी ने मटर छीलते हुए जवाब दिया, सोनिया दीदी, ये तो उम्र ही ऐसी है, नई नई बातें और नित नए ख्यालात जहन में पैदा होते हैं, वक्त के साथ साथ ठीक हो जाएगी। कुछ अच्छा नहीं होने वाला अम्मा, ले गए बैंक वाले ट्रैक्टर भी अपने साथ। घर में दाखिल होते हुए बीस इक्कीस साल का नौजवान बोला। सोनिया ने सीना पीटते हुए कहा, अब भूखे मरेंगे हम सब सनी बेटा। लक्ष्मी हाथ से मटर की टोकरी छोड़ते हुए बोली, अरे शुभ शुभ बोलो सोनिया दीदी, कुछ नहीं होता, भगवान सब कृपा करेंगे। सोनिया लंबी सांस लेते हुए बोली, मैंने समझाया भी था समरा के अब्बा को कि घर में टीवी और वॉशिंग मशीन मत लाओ, बैंक वालों की किश्त वक्त पर अदा कर दिया करो, मगर मेरी सुनता कौन है।
लक्ष्मी ने सनी को देखते हुए कहा, नास पीटे, जा, जाके अपनी माँ के लिए पानी का गिलास लेकर आ। यह सुनकर सनी सहन में पड़े मटके की तरफ लपका और बेध्यानी में उसका पांव चप्पल में अटक गया और वो मटके को साथ साथ लेता हुआ जमीन पर जा गिरा। सोनिया अपने सीने पर हाथ मारते हुए बोली, सारा घर तोड़ दे कमबख्त, एक ही मटका बचा था वो भी तोड़ दिया। मेरी माँ ने मेले से खरीद कर दिया था पिछले साल। लक्ष्मी मुंह पर हाथ रखकर हंसी रोकते हुए बोली, जाने तो सोनिया दीदी, एक मटका ही तो है, शुक्र करो बच्चे को चोट नहीं लगी। सनी खड़ा होते हुए बोला, अम्मा पानी गिर गया सारा मेरे कपड़ों पर। सोनिया सनी की तरफ देखते हुए बोली, डूबकर मर जा उस पानी में बेगैरत। कहती थी तुझे कि बाप का हाथ बटा दिया कर, लेकिन तुझे तो फिल्मों का शौक चढ़ा हुआ है। ये सुनकर लक्ष्मी चारपाई पर लेट गई और जोर जोर से हंसने लग गई। सनी टूटे हुए मटके के टुकड़े उठाकर जमा करने लग गया। अम्मा, अम्मा, दादी बोली, दादी ने मुझसे बात की। समरा चिल्लाती हुई कमरे से बाहर आई। सोनिया एकदम उठकर खड़ी हुई और बोली, क्या कह रही हो, क्या सच में? और भागती हुई सास के कमरे के दरवाजे पर पहुंची। अम्मा जान, आपकी आवाज लौट आई। समरा कह रही है आप बातें करने लगे हो। दादी कांपती हुई आवाज में बोली, वो सब छोड़ बहू, ये बता ये मटका किस कमबख्त ने तोड़ा है? सोनिया ने सास के पास बैठते हुए कहा, अरे अम्मा, आप पर हजार मटके कुर्बान। ये सनी बेटा, जा लाला की दुकान से मिठाई लेकर आ और बाहर बच्चों में बांट दे। माँ का मूड बदलता देखकर सनी ने सुख की सांस ली और घर से बाहर निकल गया। शाम का वक्त हो रहा था। सूरज अपनी गर्मी बरसाकर ठंडा हो गया। साहिल की तरफ से चलती हुई ठंडी ठंडी मसहूर कर देने वाली हवा उसका आंचल खिड़की पर लगे किसी पर्दे की तरह उड़ा रही थी। हर बार आंचल उठने की वजह से अंदर छुपा उसका चेहरा किसी गुलाब की तरह खुशनुमा और तरोताजा झलक पेश करता था। वो एक बड़े पत्थर पर बैठी उंगली से जमीन पर किसी का नाम लिखने की कोशिश कर रही थी, लेकिन पूरा लिखने से पहले ही मिटा देती थी। कितना प्यार करते हो मुझसे, तुम्हारा नाम लिखते हुए ही मेरा दिल धड़कने लग जाता है, समरा ने खुद से बात करते हुए कहा। इतना याद मत किया करो मुझे, दिन भर मेरी हिचकियां बंद नहीं होती मेरी जान। अचानक उसे अपने पीछे से किसी की आवाज आई। उसने अपना चेहरा घुमाया तो वहां अली को खड़ा देखकर चौंक गई। तुम यहां कैसे आ गए? समरा ने मुस्कुराते हुए पूछा। तुम्हारी याद खींच लाई मुझे, अली ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया।
इसका मतलब मैं याद करना छोड़ दूं तुम्हें? समरा बोली। ये सवाल तो तुम्हें अपने दिल से पूछना चाहिए, अली हंसते हुए बोला। अब रहा नहीं जाता तुमसे दूर, कुछ भी करके मुझे ले जाओ अपने साथ अली, समरा ने उठकर अली के सीने से लगते हुए कहा। समरा, समरा उठो, कॉलेज जाने का वक्त हो गया। सनी की आवाज कानों में पड़ते ही समरा उठकर बैठ गई और अपने आसपास देखकर मुस्कुराने लगी। क्या हुआ समरा, किस बात पर मुस्कुरा रही हो बेटा? सनी ने हंसते हुए पूछा। कुछ नहीं भाई, बस एक ख्वाब देख रही थी, समरा बोली। अच्छा, ऐसा भी क्या था उस ख्वाब में जो मेरी प्यारी बहन इतना मुस्कुरा रही है? सनी बोला। ये तो मुझे खुद भी याद नहीं भाई, समरा बोली। अच्छा, जब याद आए तो बता देना, कुछ अच्छा ही होगा जो मेरी बहन के चेहरे पर मुस्कान ले आया सुबह के वक्त। दिन की शुरुआत मुस्कुराहट से हो तो दिन बहुत अच्छा गुजरा करता है, सनी ने कहा और बाहर चला गया। मैं पागल हो जाऊंगी तुम्हारे प्यार में अली, समरा ने अपने सर पर हाथ मारा और उठकर वॉशरूम में चली गई। तुम्हारा कॉलेज कब खत्म हो रहा है समरा? सोनिया ने नाश्ता रखते हुए कहा। बस एक महीना बाकी है अम्मी। क्यों, क्या हुआ? समरा ने अंडे को तोड़ते हुए पूछा। तुम्हारे अब्बू कह रहे थे कि कॉलेज खत्म होते ही तुम्हें चाचा के घर भेज दें। चाचा ने एक यूनिवर्सिटी में तुम्हारे एडमिशन की बात भी कर ली है, सोनिया चाय पीते हुए बोली। मैं कहीं नहीं जाने वाली आप लोगों को छोड़कर। वैसे भी हमारे गांव से कुछ फासले पर ही तो है यूनिवर्सिटी, और मुझे कौन सा साइंस या टेक्नोलॉजी पढ़नी है, आर्ट्स का सब्जेक्ट है मेरा, समरा ने खाते हुए कहा। हमें छोड़कर एक दिन तो जाना ही है तुमने बेटा, सोनिया मुस्कुराते हुए बोली। वो भी लाल जोड़ा पहनकर, सनी ने मां की बात के साथ बात मिलाते हुए कहा। बस हो जाओ शुरू, लड़की जवान हुई नहीं कि उसके शादी के ख्वाब देखना शुरू, समरा ने सनी की तरफ देखते हुए कहा। ये तो जमाने की रीत है बेटी, बेटियों को निभानी ही पड़ती है, सोनिया ने चाय का कप रखते हुए कहा। वक्त आएगा तो देखा जाएगा, अभी तो मुझे पढ़ना है, समरा बोली। जितना दिल चाहे पढ़ो, लेकिन याद रखना तुम्हारी शादी से पहले मैं शादी करने वाला नहीं हूं, सनी ने मुस्कुराते हुए कहा। जानती हूं मेरे भैया, वैसे भी गुल्लू अंकल नहीं देने वाला अपनी बेटी आप जैसे लापरवाह इंसान को, समरा ने हंसते हुए कहा। ये तो अच्छी बात है, मेरा तो शादी का वैसे भी दिल नहीं करता, लेकिन तुम्हारी जरूर करवाऊंगा, सनी ने समरा की पीठ पर हाथ मारते हुए कहा।
जिस कुएं में खुद नहीं कूदना उसमें मुझे जरूर फेंकना है आपने भैया। समरा ने नाश्ता खत्म करके अपना पर्स उठाया और बाहर निकलते हुए कहा, इतना तंग मत किया करो इसे सनी बेटा, सोनिया ने हंसते हुए कहा। एक ही तो बहन है मेरी, अब उसके साथ भी शरारत ना करूं मां, सनी बोला। ये भी ठीक कहा तुमने, सोनिया बोली। अच्छा मैं चलता हूं, मां शाम में आते हुए कुछ लेकर आना है तो बता दे, वापस आते हुए लेता आऊंगा, सनी ने जूते पहनते हुए कहा। फिर सोनिया ने उसे कुछ सामान लिखवा दिया और सामान की पर्ची जेब में डालकर सनी घर से निकलकर गली में आया और अपनी बाइक पर बैठते हुए पड़ोस वाले अंकल से बोला, अंकल कितनी बार कहा है कमीज पहन लिया करो, आपके लटकते हुए जिस्म को देखकर सारा दिन खराब गुजरता है। कुछ शर्म कर ले सनी, तेरे बाप की उम्र का हूं, रोजाना सुबह सुबह मुझे उंगली किए बिना गुजारा नहीं होता क्या तेरा? अंकल अखबार बंद करते हुए बोला, मेरा बाप आपकी तरह फहाशी नहीं फैलाता मोहल्ले में सुबह सुबह उठकर, सनी ने बाइक स्टार्ट करते हुए कहा। ठहर जा बेशरम बदतमीज लड़के, अंकल कुर्सी से उठकर सनी की तरफ चलते हुए बोला। सनी ने बाइक को गियर दिया और झटके से चलाता हुआ वहां से निकल गया और अंकल पीछे से रंग बिरंगी गालियां निकालने लगा। क्या हो गया गुल्लू, क्या सुबह सुबह गालियां निकाल रहा है? सनी का बाप अपनी मोटरसाइकिल पर बैठते हुए बोला। अपने बेटे को समझा ले फरहान, रोज मेरी बेइज्जती करता है, गुल्लू बोला। अपनी बेटी की शादी करते उसके साथ, फिर वो उसे बेइज्जत करके तेरा बदला लेती रहेगी, फरहान बोला। मैं मर जाऊंगा लेकिन अपनी नूरी का ब्याह इस नालायक के साथ नहीं करूंगा, गुल्लू ने गुस्से से कहा। तो फिर रोज रोज अपनी इज्जत की कहानी मत सुनाया करो मुझे गुल्लू भाई, फरहान ने हंसते हुए कहा। तुम दोनों बाप बेटे एक ही थाली के बैंगन हो, एक आग लगाता है तो दूसरा उस पर तेल छिड़कता है, गुल्लू ने अखबार लपेट कर कहा। सलाम फरहान अंकल, नूरी बैग उठाकर करीब से गुजरते हुए बोली। आजा नूरी बेटी, बैठ जा, तुझे बस स्टॉप तक छोड़ देता हूँ और गुल्लू जाकर कमीज पहन ले, फरहान ने मोटरसाइकिल स्टार्ट करते हुए कहा। यह सुनकर गुल्लू का दोबारा पारा चढ़ गया और वो गालियां निकालने लगा। फरहान नूरी को साथ बिठाकर वहां से रवाना हो गया। अंकल आप जितने भी कोशिश कर लें, अब्बा ने नहीं मानना, पीछे बैठी नूरी ने कहा। मान जाएगा बेटा, गुल्लू सिर्फ जुबान का कड़वा है मगर दिल का राजा है, बचपन से जानता हूं तुम्हारे बाप को मैं।
हाँ, मैं तो भूल ही गई थी कि आप दोनों को क्लास फेलो हैं एक दूसरे के, नूरी ने हंसते हुए कहा। दूर तक फैले हुए खेतों में लहलहाती हुई हरी भरी फसलें और खेतों के साथ साथ बहती हुई नहर में शोर मचाता हुआ बहता पानी, दोनों एक दूसरे के साथ अपनी अपनी जुबान में बातें करते महसूस होते थे। किनारे पर लगे कीकर के दरख्तों पर बैठे परिंदे अपनी आवाजों में गाने गा रहे थे। एक डाल पर बैठी कोयल की कूक उन सब में अलग थी, जो किसी बैकग्राउंड म्यूजिक की तरह वक्फे वक्फे से सुनाई देती थी। एक किनारे पर लगा पीटर इंजन ढप ढप करके चल रहा था, जो इन सब के सुरूर में किसी ड्रमर की तरह बेस दे रहा था। तुमने आज भी मुझे कॉलेज नहीं जाने दिया अली। अली की गोद में सर रखकर लेटी हुई समरा बोली। क्या करूं, तुम्हें देखे बिना भी तो मेरा गुजारा नहीं, अली ने समरा के चेहरे से बाल हटाते हुए कहा। इस तरह तो मैं फेल हो जाऊंगी, समरा बोली। अच्छा है ना, इसी बहाने फरहान अंकल तुम्हारी शादी का तो सोचेंगे, अली हंसते हुए बोला। वो सोचें या ना सोचें, लेकिन सनी भाई जरूर सोचकर बैठा है, समरा बोली। ये तो अच्छी बात है, वैसे उसे भी नूरी भाभी का इंतजार होगा बेताबी से, अली ने कहा। सवाल ही पैदा नहीं होता, सनी भाई तो शायद उसे पसंद ही नहीं करता। ये तो बस अब्बू की जिद है कि अपने दोस्त गुल्लू की बेटी ही लेकर आनी है उन्होंने, समरा ने मुस्कुराते हुए कहा। वैसे नूरी भाभी है तो बहुत प्यारी, अली ने समरा के बालों को अपनी उंगली में ट्विस्ट करते हुए कहा। क्या मतलब, क्या मैं प्यारी नहीं हूं? समरा उठकर बैठते हुए बोली। नहीं, अली ने जवाब दिया। ये सुनकर समरा ने मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। क्योंकि तुम बहुत प्यारी हो, अली ने अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा। तुमने तो मेरी जान ही निकाल दी थी। रोज आठ आठ मर्तबा चेहरा धोती हूं कि कहीं मेरा रंग खराब ना हो जाए, समरा बोली। मुझे तुम्हारे चेहरे से प्यार ही कहाँ है, अली जज्बाती होते हुए बोला। तो फिर? समरा हैरानगी से बोली। मुझे तो तुम्हारे इस दिल से मोहब्बत है, अली ने समरा के सीने पर उंगली रखते हुए कहा। हाय, मैं मर गई, समरा शर्माते हुए बोली। मरे हमारे दुश्मन, अभी तो हमने अपनी नस्लें देखनी है, अली ने कहा।
इतने में तेज हवा का एक झोंका आया और समरा के बाल उसके चेहरे पर बिखर गए। अली ने चेहरे पर से उसके बाल हटाए और उसका चेहरा अपनी हथेलियों में पकड़ लिया। देखो, मैंने आज चांद हाथों में पकड़ लिया, अली बोला। समरा ने शर्मा कर निगाहें नीचे कर ली और मुस्कुराने लगी। अली ने उसके चेहरे को अपने करीब किया। उसकी बिफरी हुई सांसें समरा को अपनी गालों पर महसूस होने लगी। अचानक वो उठकर खड़ी हो गई। मुझे देर हो रही है घर के लिए, समरा बोली। वक्त गुजरने का एहसास ही नहीं होता तुम्हारे साथ बैठकर, अली ने उठकर खड़े होते हुए कहा। काश ये वक्त हमारे काबू में होता, समरा बोली। जल्द ही वो दिन भी आ जाएगा, अली ने कपड़े झाड़ते हुए कहा। मैं चलती हूँ, फिर मुलाकात होगी, समरा ने संजीदा लहजे में कहा। जिंदा रहे तो जरूर, अली बोला। ये सुनकर समरा उससे लिपट गई। कितनी बार कहा है ये मत बोला करो जाते हुए, समरा ने रोने वाली आवाज में कहा। अरे पागल लड़की, ये तो एक हकीकत है, इंसान को क्या पता कि अगला सांस आएगा भी या नहीं, इसीलिए कह देता हूं, तकिया कलाम के तौर पर, अली ने हंसते हुए कहा। बदल लो अपनी ये आदत अली, जाते जाते हमेशा ये बात सुनकर मेरा दिल बैठ जाता है, बाकी सारा दिन फिर तुम्हारी जिंदगी की दुआएं मांगते गुजर जाता है, समरा ने अली के सीने से सर उठाते हुए कहा। अब इतनी हसीन लड़की मेरी जिंदगी की दुआ करती हो तो फिर मुझे क्या हो सकता है, अली ने समरा के गाल पर थपकी देते हुए कहा। इसके साथ ही दोनों अपनी अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए और खेतों में लहलहाती फसलें थम गई। दरख्तों पर बैठे परिंदे खामोश हो गए। नहर के पानी ने बहना बंद कर दिया। पीटर इंजन की ढुप ढुप इस सन्नाटे में ऐसी लगने लगी जैसे किसी का दिल सीने से निकलकर धड़कने लगा हो। छुट्टी का दिन था। फरहान अपने कमरे में बैठा अखबार पढ़ रहा था। सोनिया नाश्ते के बर्तन उठाकर किचन में धोने के लिए चली गई। समरा अपने कमरे में बेड पर किताबें फैलाई बैठी थी, जबकि सनी घर की बालकनी में धुले हुए कपड़े तारों पर डाल रहा था कि उसकी नजर नीचे पड़ी। अंकल कमीज पहन लो, आज तो छुट्टी का दिन है, कोई आंटी नहीं निकलने वाली मोहल्ले में। एर्नोल्ड की बॉडी देखने, सनी ने चिल्लाते हुए कहा। अबे नालायक, तू क्या 24 घंटे मेरे घर के सहन पर नजरें लगाए बैठा रहता है? शर्म नहीं आती तुझे? गुल्लू ने चीखते हुए कहा।
आती है ना, इसीलिए तो कमीज पहन कर रखता हूँ, सनी मुस्कुराते हुए बोला। ये सुनकर गुल्लू के मुंह से एक गंदी सी गाली निकल गई। अरे ओ धोबी, चुप करके कपड़े धो, तू क्या हर रोज मेरे बाप के साथ बदतमीजी करने लग जाता है? नूरी घर की बालकनी में आते हुए बोली। शाबाश बेटी, ये हुई ना बात, अब बोल ना खुजली वाले कुत्ते, जबान क्यों बंद हो गई तेरी? गुल्लू हंसते हुए बोला। अरे अब्बा, आप एक बार मेरी शादी करो इसके साथ, इसको सारी जिंदगी खून के आंसू ना रुलाया तो मेरा नाम नूरी नहीं, नूरी ने चीखते हुए कहा। हो फीकी छिपकली, तुझसे शादी करने से अच्छा है मैं यहां से कूद कर जान दे दूं अपनी, सनी बोला। कूद जा, कूद जा बेटा, कम से कम मुझे तो सुकून मिलेगा, गुल्लू ताली बजाता हुआ बोला। अरे छिपकली, किसको बोलता है मगरमच्छ के अंडे? शादी तो तेरी मुझसे ही होगी, फिर उम्र भर तुझे जलील करके अपने बाप का बदला लूंगी, नूरी बोली। शाबाश बेटी, ये की ना बात, मैं भी देखता हूँ कैसे शादी नहीं करता ये तुझसे। अबे ओ फरहान, फरहान कहाँ छुप कर बैठा है, बाहर निकल, गुल्लू ने जज्बाती होकर आवाज लगाते हुए कहा। क्या शोर मचाया हुआ है तुम लोगों ने सुबह सुबह? क्या हो गया गुल्लू मेरी जान? फरहान मुस्कुराता हुआ खिड़की पर आया और बोला, आज शाम को रिश्ता लेकर आजा, मैंने भी सोच लिया कि अब इसको अपना दामाद बनाकर जलील करवाऊंगा, गुल्लू ने चीखते हुए कहा। सनी की माँ, अंदर से मिठाई लाओ भाई, तुम्हारे बेटे की शादी पक्की हो गई, फरहान ने सोनिया को आवाज लगाते हुए कहा और गुल्लू के कंधे पर हाथ रख के उसे घर के अंदर ले आया। नूरी और सनी दोनों बालकनी में खड़े एक दूसरे को देखकर मुस्कुराने लगे। लहलहाते खेतों में बैठी समरा काफी देर से इधर उधर देख रही थी। वो मुसलसल पांच दिन से यहाँ आ रही थी, लेकिन अली की कोई खबर नहीं थी। वो रोजाना आती थी और दोपहर तक बैठकर चली जाती थी। अब उसका दिल घबराने लग गया था। इस तरह अली कभी बिना बताए गायब नहीं हुआ था इतने दिनों तक। उसने अली के घर जाने का फैसला किया, इस तरह गायब होने की हकीकत जानने के लिए। वो अपनी जगह से उठी और खेतों से निकलकर गांव के बल खाती हुई गलियों से होती हुई अली के घर के दरवाजे पर पहुंची। दरवाजा बजने पर अंदर से एक बुढ़िया निकली। क्या बात है बेटी? बुढ़िया ने पूछा।
माँ जी, मैं यहाँ अली से मिलने आई हूँ, समरा ने कहा। बेटी, यहाँ तो कोई अली नहीं रहता, बुढ़िया बोली। औरत की बात सुनकर समरा को यूं लगा जैसे किसी ने पहाड़ उठाकर उसके सर पर दे मारा हो। उसने बुढ़िया को हुलिया बताया कि इस तरह का एक लड़का यहाँ रहता था, उसने मुझे दिखाया था कि ये मेरा घर है। बेटी, शायद तुम्हें कोई धोखा लगा है। इस घर में तो मैं अकेली रहती हूँ पिछले पच्चीस साल से, बुढ़िया ने लरचती हुई आवाज में कहा। इतना बड़ा धोखा नहीं कर सकता है मेरे साथ वो, जरूर वो किसी मुश्किल में होगा, समरा ने खोए हुए लहजे में कहा। और बुढ़िया उसकी बात को अनसुना करके घर के अंदर चली गई। समरा बोझल कदमों से वापस चलने लगी। इतने में एक दुकानदार अपनी दुकान से बाहर निकलकर उसके करीब आया, जो उसे बुढ़िया से बात करते हुए देख रहा था मुसलसल। बिटिया रानी, मैंने तुम्हें यहाँ आते हुए देखा था एक लड़के के साथ कई दफा, कहीं तुम उसकी बात तो नहीं कर रही हो? दुकानदार बोला। क्या आप जानते हैं उसको अंकल? प्लीज मुझे बताएं, मैं बहुत परेशान हूं उसके लिए, समरा रोते हुए बोली। बिटिया, मुझे ये तो नहीं पता कि वो कहाँ रहता है, लेकिन ये पता है कि वो कौन था, दुकानदार ने राजदार अंदाज में कहा। क्या मतलब? मैं कुछ समझी नहीं, समरा ने हैरत जदा होकर कहा। वो शहर से आया था कुछ महीने पहले और यहीं मेरी दुकान के ऊपर रहता था किराए पर, दुकानदार बोला। ये सुनकर समरा की बची कुची उम्मीद ने भी दम तोड़ दिया। उसे यकीन हो गया कि अली ने उसे धोखा दिया है। वैसे तुम ये सब क्यों पूछ रही हो बिटिया? कौन लगता था वो तुम्हारा? दुकानदार ने कहा। समरा बिना कोई जवाब दिए गुमसुम वहां से चल पड़ी। यूनिवर्सिटी की तकरीब में सब अपनी अपनी कुर्सियों पर बैठे बातें कर रहे थे। हॉल के एक कोने में बैठी लड़की बिल्कुल खामोश और गुमसुम सी बैठी हुई किताब खोले उसे पढ़ने में मगन थी। एक प्रोफेसर की उस पर नजर पड़ी तो वो चलता हुआ उसके करीब आया और बोला, क्या हुआ बेटी, तुम अपनी दोस्तों की तरह फेयरवेल पार्टी एंजॉय क्यों नहीं कर रही हो? उसने चेहरा उठाकर प्रोफेसर की तरफ देखा और फिर दोबारा से किताब पढ़ने में मगन हो गई। ये किसी से बात नहीं करती सर, दो साल से तो हम इसे देख रहे हैं, बस चुपचाप अपने काम से काम रखती है, न किसी से घुलती मिलती है न बात करती है, प्रोफेसर के पीछे खड़ी एक लड़की बोली। अच्छा, बड़ी अजीब सी बात है ये तो, प्रोफेसर बोलता हुआ वहां से चला गया।
तुम पढ़ती रहो आराम से, भाई कोई डिस्टर्ब नहीं करता तुम्हें हमारे होते हुए, लड़की ने मुस्कुराते हुए कहा और जाकर बाकी लड़कियों के साथ पार्टी एंजॉय करने लग गई। कमरे में मध्यम सी रोशनी फैली थी। बेड पर बैठी सोनिया कपड़ों की तह लगा रही थी। कमरे के दरमियान में उसका शौहर हाथ में अखबार पकड़े कुर्सी पर झुका हुआ अखबार पढ़ने में मगन था। पता नहीं किसकी नजर लग गई हमारी बेटी को। इतनी बातें करने वाली बच्ची एकदम खामोश बुत बन गई है, जैसे कोई बेजान चीज पड़ी हो कमरे में, सोनिया बोली। ठीक कहती हो, इस घर में हर वक्त उसकी आवाज गूंजती रहती थी और आज देखो ऐसा लगता है वीरान है ये घर, फरहान अखबार बंद करते हुए बोला। उसकी शादी के बारे में क्या सोचा है आपने? सोनिया ने पूछा। बात करके देखो, अगर वो राजी है तो सलीमा अप, आपा से बात करते हैं उनके बेटे के लिए, फरहान ने कहा। चले ठीक है, मैं आज बात करके देखती हूँ क्या कहती है, सोनिया ने कहा और उठकर कपड़े अलमारी में रखने लग गई। पूरे कमरे में बहुत दिलकश किस्म की खुशबू फैली हुई थी। कमरे की एक दीवार के साथ लगे बेड को रंग बिरंगे फूलों से सजाया हुआ था। उन फूलों की खुशबू ने कमरे में फैली खुशबू को और भी दिल फरेब बना रखा था। बेड पर बैठी दुल्हन अपनी कलाइयों में पहनी चूड़ियों को घुमाते हुए बार बार देख रही थी। अचानक उसकी आंख से एक आंसू टपक कर उसके हाथ की पुश्त पर गिरा। उसने उस आंसू के कतरे पर अपनी उंगली रखी और फिर वो उंगली अपने होंठों से लगाकर चूम ली। सुना है आप किसी से बात नहीं करती हो? मुझे यह सुनकर बहुत हैरानी हुई थी। मैंने तो आज तक यही सुना था कि लड़कियां बहुत बोलती हैं। कमरे में दाखिल होने वाले इंसान ने बेड पर बैठते हुए कहा। समरा, वैसे नाम प्यारा है आपका, मुझे सुनकर ही स्ट्रॉबेरी के जायके याद आ जाता है, लड़का फिर बोला। लेकिन दूसरी तरफ जैसे गहरी खामोशी छाई हुई थी। अगर जिंदगी के बारे में किसी बात को लेकर आप खामोश हो तो मुझे बता सकती हो, मैं जरूर सुनना चाहूंगा, एक दोस्त की तरह, लड़के ने हाथ पकड़ते हुए कहा। समरा ने एकदम अपना हाथ पीछे खींच लिया। समझ गया, जरूर कोई बहुत बड़ी चोट है जिसका जख्म भरने के लायक नहीं। खैर, मैं तुम्हें इस जख्म के साथ कबूल करूंगा। अगर मेरे साथ ने आपको उस तकलीफ से आजादी दिलवा दी तो ये मेरे लिए बहुत फख्र की बात होगी, लड़का बोला।
ये सुनकर समरा ने अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ा दिया और वो समरा के हाथ पकड़कर उसकी हथेली पर उंगली से कुछ लिखते हुए बोला, मेरा नाम इमरान है। समरा ने मुस्कुराते हुए अपनी उंगली और अंगूठे को जोड़कर इशारा करते हुए अच्छे का जवाब दिया। ये भी ठीक है, चले अब हम इसी जबान में बात किया करेंगे। जिस दिन तुम्हारा दिल करे तो बोल भी लेना। आवाज सुनकर मुझे और भी खुशी होगी, इमरान बोला। और समरा ने अपना सर हाँ में हिला दिया। फिर इमरान उसकी गोद में सर रखकर लेट गया और बातें करने लगा। समरा उसकी बातें सुन सुनकर इशारों में उनका जवाब देती रही। इसी तरह बातें करते करते इमरान की आंख लग गई। समरा उसके गाल पर हाथ फेरते हुए बोली, तुम कितने मासूम हो और प्यारे लगते हो सोते हुए। वो भी तुम्हारी ही तरह यूं मेरी गोद में सर रखकर लेटा होता था, अपनी आंखें बंद किए। न जाने क्यों छोड़ गया मुझे वो। बहुत मोहब्बत करती थी मैं उससे, चाहकर भी उसे भुला नहीं पाती। लेकिन तुम्हारे साथ मेरा जो रिश्ता है, मैं अपने माजी को लेकर इसकी तौहीन भी नहीं कर सकती। ये कहते हुए समरा इमरान के चेहरे पर झुकी और उसके होंठों को अपने होंठों से छूकर चूम लिया। लेकिन वापस ऊपर उठते हुए उसकी आंख से निकलने वाला आंसू इमरान के चेहरे पर गिरा, जिससे उसकी आंख खुल गई। वो उठा और समरा के चेहरे को अपने हाथों में पकड़कर बोला, ऐसा क्या गम है जिसने इस चांद से चेहरे को गहना रखा है? माँ बाप से बिछड़ने का गम बहुत दर्दनाक होता है, समरा ने नम आंखों के साथ मुस्कुराते हुए कहा। तुम्हारी आवाज कितनी प्यारी है, इमरान ने समरा का हाथ चूमते हुए कहा। पूरे ढाई साल बाद जो बोली हूं, समरा बोली। शुक्र है मरने से। इससे पहले कि इमरान की बात मुकम्मल होती, समरा ने उसे अपने साथ चिपका लिया और बोली, प्लीज ऐसी बात मत करना दोबारा, मुझे बहुत डर लगता है इस लफ्ज से। इमरान ने अपने बाजू समरा के गिर्द कस लिए और बोला, तुम मेरी जिंदगी हो समरा। ये सुनकर समरा ने अपने बाजुओं की पकड़ और ज्यादा मजबूत कर दी। आंगन में लगे नीम के पेड़ के साए में कुर्सी रखे समरा सब्जी काट रही थी कि अचानक उसके कानों में आवाज पड़ी, बोल ना मेरी गुड़िया, कब से मैं पूछ रही हूँ, तू क्या खाएगी, तेरे लिए क्या बनाऊं? माँ, मेरी गुड़िया बात क्यों नहीं करती? आठ साल की बच्ची ने समरा की तरफ अपनी गुड़िया करते हुए कहा।
समरा मुस्कुराई और सब्जी का बर्तन साइड पर रखकर बेटी को उठाकर गोद में बिठाया और बोली, जिस दिन तुम्हारी गुड़िया को कोई बहुत प्यार करने वाला मिल जाएगा तो ये जरूर बोलेगी। अच्छा, जिस तरह पापा आपको मिले थे? बच्ची ने पूछा। हाँ, बिल्कुल उसी तरह। जिस दिन वो मुझे मिले थे तो मैं भी बोलने लग गई थी, समरा ने मुस्कुराते हुए कहा। तो मेरी गुड़िया को कब मिलेगा ऐसा कोई इंसान? बच्ची ने पूछा। समरा ने उसे सीने से लगाया और बोली, मोहब्बत आसमान से बरसती बारिश की तरह होती है बेटा, बस इंसान को अपने बाजू खोलना सीखना चाहिए। उसके हिस्से की बूंदें उसकी हथेलियों पर गिरती जरूर हैं। दोस्तों, इसी के साथ ये कहानी यहीं कंप्लीट होती है। आपको कहानी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी मेरे चैनल को शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें। Thank you.